असलाम अलेकूम और आप सब का बहुत शुक्रिया अप इतना देर इतिजार किये में I'm sorry के हमने देर से शुरू हुए लेकिन मैं आपका शुक्र गजार हो आप हमेशा हमारा पर्स कांफरेंस के लिए आते हैं हमें कवर करते हैं आज हमें जब टाइम मिला में यहां काल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पिंजाब इंसेकिटिव का एक तफसीली मीटिंग हुआ हमारा जो ओंगोइंग आवामी राप्ता मुहिम है जो में काफी जिसके जिसमे में हर सूबा में किया हूँ जगड़ जलसे जरूस किये हैं वो पिंजाब के लिहाज से जो हमारा प्लान बन रहा है उस पे काफी तफसील में बात हुआ वो इसलिए के पूरा पाकस्तान में और खास तोर पे यहां लहूर में और पिंजाब में हमारा मुहिशत का जो हाल है वो आपके सामने है हमारे आवाम, हमारे मज़दूर, हमारा किसान, हमारा नوجवान, हमारे सहाफियों का मुआशी गतल हो रहा है और Pakistan People's Party ने हमेशा आवाम को मुआशी हकोग का तहफूज किया है और साथ साथ Pakistan People's Party समझती है कि जब तक हमारा इनसानी हकोग की जम्होरी हकोग महफूज नहीं होंगे जब तक हमारा मुआशी हकोग महफूज नहीं रहेंगे तो हम अपना जिदुजहद अपनी अवामी रब्ता मोहें पे जोड़ दे रहे हैं और साथ साथ मतहदा उपोजिशन का जो मतहद जलूस होंगे जो मतहदा इतजाज होंगे उस पे भी काफी घौर किया गिया जो जमुरियत के साथ किया जा रहा है वो आप सब के सामने हैं अब कोई यूनियन कांसल के अलेक्शन से लेकर चैमिन सेनेट के अलेक्शन तक बैलिट बॉक्स का सैंक्टिती इस मुल्क में नहीं रहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारिखी जदोजहद है पाकिस्तान की जिम्होरियत के लिए और हम समझते हैं कि जब के ये इंप्रेशन जा रहा है कि मुटाहदा आपोजेशन का शिकस्त हुआ मैं समझता हूँ कि बिलकुल नहीं हकूमत का शिकस्त हुआ गर जमुरी कोड़ों का शिकस्त हुआ और वो इसलिए कि वो बेनकाब हुएं मुताहिदा आपोजिशन का ये अंदाजा था हम हार सकते हैं उमीद था कि हम जीतते मार्जिन हमाना इतना बड़ा था लेकिन अगर वो धानली करके हमें हरवाते तो वो खुद बेनकाब होते और आज आप सब के सामने पुरे मुल्क के सामने खुले आम दानली हुआ सेनेट अलेक्शन में पुरा मुल्क ने देखा आप सब ने देखा कि कैसे 64 सेनेटर्स खरे हुए ओपन अलेक्शन में खुले आम अलेक्शन में 64 सेनेटर्स खरे हुए और खुफिया वोटिंग में, सिलेक्शन में, 50 वोट्स निकले लेकिन इसके बावजूद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समझती है के चैमन सेनेट स्टाब को खुद इस्तीफ़ा देना चाहिए है आज भी इतना जोर के बाद, इतना धानली के बाद इतने गेर जमूरी रवाईों के इस्तमाल करने के बाद, आप इस हाउस का, इस सेनेट का मजॉरिटी इंजॉई नहीं करते हो इवन थूफिया वोटिंग, 50 सेनेटर्स ने आपको हटाने के वोट दिया और 40 सेनेटर्स ने आपके साथ दिया इसका मतलब ये है के आज भी you don't enjoy the majority of the Senate अगर आप में, if you have the moral character it is the demand or the time के आप खुद इस्तीफा दे दे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने foreign senator elections के बाद अपने meeting बुलाया था सारे senators थे और सारे senators ने खुद इखलाकी तोर पे मुझे बतुर जैमन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने 21 के 21 resignations दिये हैं अब तक मैंने किसी का resignation कमभूल नहीं किया मैं ने एक fact finding committee बनाया है जो इस पूरा Senate election की process को investigate कर रही है मुझे बताएंगे कि मताहिदा opposition ने कैसे अपने अवीद मार्क क्यों ने मनतखिब कर सके इस election में और ये भी हमें बताएंगे कि अगर हमारे party में से किसी ने vote नहीं दिया वो कौन थे उसके बाद में जरूर आक्शन लोगा और अमीद है कि सारे कि सारे जमाते जो मताहिदा opposition में है वो इस किसम के steps लेंगे वो भी investigate करेंगे अब तक तो उनके सारे कि सारे senators में भी खुद इखलाकी तोर पे सौफीसित अपने इस्तीफे दिये होंगे भी और हम अगर मताहिदा opposition ये अमल करते हैं सही तरीके से investigate करते हैं तो इन्शाला ताला हमेशा के लिए ये होस ट्रेडिंग और सिलेक्शन को हम खतम कर सकते हैं आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इरादा है कि हम amendment पेश करें सेनेट में इसलिए पी टी आई का मैनिफेस्टो का तो हिसा है इमरान खान ने पहले से इलान किया था कि होस ट्रेडिंग होस ट्रेडिंग का जो जर है वो secret ballot है तो मुमीद है कि पी टी आई पी टी आई जो है मताहिदा opposition का साथ देंगे और ये जो secret ballot है जो हमें हमारा सेनेट पे मारा election process पे टाहका डालता है गर जो मुरी कुवतों को मौका देता है interfere करने के लिए इसको भी हम खत्म करें आप सब का जो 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 शिक्रस्त होई है उस पर आप गाफिंग मागते है अभी हमें के लोग जिनके साथ आपने अशाये की ए कितने खाने उप्लाए इसके बार जूमग को लोग आपके साथ तैने खड़े हुए चीज़ और बुफी बड़िगा हासिन दूजो साहथ पर ये कहना जो कुई गुरुक है जो खाई है और आप इसके उपर कोई जाहर देना चाहें कि आपके हैं वारता हासम जाहें तो मैंने आप सब को बताया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या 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 कदम उठाए है अपने लोगों का इंवेस्टिगेट करने के लिए और मैंने ये भी कहा है कि अमीद है कि दूसरे जमाते ये कदम भी उठाएंगे जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तालुक है मैं फुल कॉंफिडन्स के साथ कह सकता हूं कि मेरे अक्सरियत लोग मेरे साथ है जब जब भी ये चालेंज पाखि 창 vino party के सामना पशा चाब वो बजट के वोटइंग में हो पाखिस्तान पीपल्स पार्टी के 100% M&As मुझूद थे जब सेनेट इलेक्शन हो रहा था तब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 100 सेनेटर्स मौजूद थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कैमपेंग, मुताहिदा अपोजिशन का कैमपेंग Pakistan People's Party पहले दिन से पूरा दिल्चस्पी के साथ चला रहे थे पूरा फोर्स के साथ चला रहे थे मैं जानता हूँ कि एक हुकम दिया गिया है मीडिया को एक इंस्ट्रक्शन दिया गिया है मीडिया को उन लोगों से जन्हों ने डान ली उन को तो से जिन्होंने डान लेगे कि हम पर शक ना दाले हम हमारे तरफ इशारा ना करें इनको आपस में लरवाए मैं जानता हूँ कि जो सॉर्सिस है ये खबर के ये वोही लोग है वोही सैनिटिस है जिन्होंने हमें वोट नहीं दिया मैं समझता हूँ कि अगर किसी सैनिटिस ने साथ नहीं दिया आपके सामने है फौर्टी सैनिटिस ने साथ नहीं दिया तो रियलिस्टिकली ये प्रपॉर्पॉर्शनिट होगा किसी एक जमात से नहीं होगा सारे कि सारे जमातों से सैनिटिस तोरे गिये होंगे लेकिन प्रोपॉर्षिनिट होगा आपका स्ट्रेंथ का सेनिट में और पाकिस्तान पीप्ल्स पार्टी का सबसे ज्यदश्राइ्च नहीं है मैंने एक पात करना है सोरी मैं समझता हूँ के बहुत जरूरी है के आपोजिशन पार्टी अपने पार्टी मेंबरान को हुकम करे के एक दूसरे पे इल्जाम ना लगाए जब नून लीग इल्जाम लग रहे थे दील करने के लिए जुटे इल्जाम लग रहे थे तो मैं खुद उन इल्जामात का इंकार करता था आज अगर मेरे जमात पे नाजायस इल्जाम लगा रहा है अगर कोई नून लीग में से या मेरे आपोजिशन के आईलाइज में से ये बात कहे या इशारा भी करे वो बात मेरे खिलाफ कर रहे है मैं रिस्पॉंसिबिलिटी लेता हूँ मेरा सैनेट कैंपेंड के लिए मेरा सैनेट लीडरिशिप के लिए मेरे पार्टी का जो हिसा है और बाकी जमातों को भी बाकी जमातों को भी बाकी जमातों को क्यादत को भी अपने पार्टी का किर्दार का conversation लेना चैद्धा चाहात तक हासल विजंजोसाभ का statement है आप यह और नहीं सनना चाहते हो कि मेरा मौकिफ क्या होगा हासल विजंजोसाभ की statement पे देखो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने फैक्ट फाइनिंग किमिटी बिनाया है जिसका जिम्मदारी होगा इन सब इल्जामात को देखने इस पूरा प्रोसेस को देखने मैंने कैम्पेइन का दोरान पबलिकली कहा था कि मेरे लोगों को पैसा ओफर किया जारा है और दूसरे जमातों के अपने अपने गांए थे मैं वो फैक्स गैदर कर रहा हूँ मैं समझता हूँ कि दूसरे जमातों को भी अपने फैक्स गैदर करना चाही है कि अब में को कि में जा रहा है कि ऐवर्स पार्टी हो या बस्य विस्ट करें कि इस लिए पर सब्सक्रेंड होने कि कि यह ईोक चाहर से हैं वह अफना आ वित का जागा है विए इसलिको फक्रम को भंड है तो अब जा रहे कि उप अब नहीं करवा सकतें अगर आपोजेशन सर्जमाद का अपना सोच हो सकता है मैं समझता हूँ एक तो मैं किसी पे शक के बिना पे किसी के दूसरे कहने के बिना पे किसी को नहीं निका सकता ना पॉबलिकली किसी पे शक दाल सकता हूँ जब तक मेरा इंवेस्टिकेशन मकामल नहीं होगा मैं किसी के खरलाफ तो इंवेस्टिकेशन नहीं ले सकता हूँ लेकिन मैं समझता हूँ इस बेटर कि I have a Senate election and I lose a Senate election इस बेटर देट वो असल चेहरे सामने आए और वो PTI जॉइन करे या दूसरा पार्टी जॉइन करे मैं चाहता हूँ वो लोग मेरे साथ हो जो मेरे साथ वाकिए हो तो पाकिस्टान PEEPOLS PARTY की नजर से बहुत जुरूरी है कि हम इस पे गौर करे लेकिन साथ साथ बहुत जुरूरी है कि हम फोकुस करे हकूमत पे कर्पटली हकूमत पे और गर जमूरी कुछतों पे जिन्हों ने ये धांत ली किया और हम विक्टिम ब्लेमिंग ना के है इन जमातों के जो माइनॉरिटी सेनिटर्स निहदारी की उन पे फोकस कम होना चाहिए इस बात पे ज्यादा फोकस होना चाहिए किस तरीके से गह जमूरी रुए इस्तमाल करते हुए एक सेलेक्शन करवाया गया हमारा फेडरेशन का सिंबल पे इस चीज़ पे फोकस होना चाहिए कि 50 आपोजिशन का सेनिटर्स 50 आपोजिशन का सेनिटर्स दुबाओं के बावजूद पैसरे के लालिज के बावजूद अपने जमूरियत के साथ और अपने पार्टी के साथ वफदारी किया दिखाया और उन 14 लोगों की वज़ा से अब सब पे शक हो रहा है जो अफसोसनाग बात है इम्दार्स आप बाता है चिकस्त हो गई आप उसको जो भी कहें बाराद चेदर सेलेट को आप नहीं हटासे के लिए अपर्शन पहली बड़ी पूर करने जा रही तो जहां पर आपके पास दुबार्टी की वहां पर आपको शिकस्त कुई है तब आप हुकमत के लिए बड़ी तहरी चला ले जा रहे हैं मैं अपना सोच रखो सियासत, पॉलिटिक्स इस दी आप दी पॉसिबल इस एलेक्शन वस नॉट अपॉटिशन इस एलेक्शन शिद बिन ओवर अवर दे दे रहासल बिजिंजर साहब वस नॉमनेटे आप नहीं समझते हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नुवाज, बिजिंजर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुलाना अफजर रिमान साहब ने ये कैल्कुलेट नहीं किया होगा कहीं कि हो सकता है, इस मौल में, जहां वो कहीं और हमें छोड़ते नहीं, यहां कैसे छोड़ेंगे ये बिलकुल सोचा, इस पर भी सोचा, इस पर भी हमने सोचा लेकिन आज आज आप इस किसम के सवालाग पूछ रहे हैं आज सब के सामने, जो जो लोग डाउट करते थे, जो लोग मुझे कहते थे कि नए इलेक्शन तो साफशफाफ थे इसलिए उन्होंने खुद एक्सपिरियंस नहीं की, उन्होंने खुद नहीं देखा उन सब को खुले आम नजर आया सैनेट के इलेक्शन में के हकुमत गेर जमूरी हटकंडो इस्तमाल करके भारी हो गया तो वो इस्पोज हो गये, बेनकाब हो गया और आपोजिशन का मकसद क्या है? क्या आपोजिशन का मकसद ये है कि हम हर ओदा को टेक ओवर करें? या opposition का मकसद ये है कि हम हकूमत को बेनकाब करें मेरा कोशिश तो ये है कि मैं हर फॉरॉम बे हकूमत को बेनकाब करूँ और मैं समझता हूँ कि जी अगर आपका सिर्फ टाकत का आपका सिर्फ ओदा का सोच है तो आप समझ सकते हो कि ये शकास्त है लेकिन अगर आप सियासी सोच रखते हो तो ये सियासी जीत है कि आपने हकूमत को बेनकाब कर दिया आप पाकिसान फुबस पार्टी नहीं है जब दिया थी लेकिन जो बेड़ एक फुक्त सुनार चाहिए था प्रटी प्रटी किसर पे प्रोटोन चाहिए तो ऐसे मैंने तो अब प्रक्व нравится में कहा कि as far as a secret बालैक that paxi people's party intends to bring reforms and hopes to not only our opposition allies but also the government who has previously stated there in support of such reforms will support I would would support us in this in अगर आज में मतालबा करता हूं सेलेक्शन के लिए और नए ऐलेक्शन के लिए तो वहाँ भी फिर से सिलेक्शन ना हो तो इसलिए हम समझते हैं कि कानून साजी होना चाहिए साफ इस फ़ाफ ऐलेक्शन के लिए अगर साथ से कुई लोगों को ये खौब नजर आ रहा है कि सिंध हकूमत जाएगा मैं बस अतना ही कर सकता हूं कि सिंध हकूमत आज भी है और वो जो लोग बाते बाते करते थे खौब देखते थे वो तो गे और आपके जैनरल एलेक्शन में मैं आन रेकर्ड हूं मैं आन रेकर्ड हूं कि क्या हटकंडे इस्तमाल कियेंगे पाकिस्तान पीपल स्पार्टी के माज़ी में नहीं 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 नहींए काप्सान पीपल स्पार्टी and I, I, मैं, मैं अपने कारकून पे अपने अमीदवारों थे, मेरे कैंड़ेट्स पे फखर करता हूँ कि उन सारे हटकंडों का मकाबला करते हुए उन सारे हटकंडों का मकाबला करते हुए उन्होंने मुझे ज्यादा सीच दिये हैं ज्यादा मजॉरिटी दिया है इस पार अगर ये सोच रहे हैं कि मेरा हकूमत हटाएंगे तो फिर हटा के दिखाएं हटा के दिखाए, इसलिए मैं नवे दिन के अंदर रे अंदर वापस आऊंगा मैं बाई एलेक्शन्स करवाँगा और मेरा मजॉरिटी फड़ेगा और तारीख में सबसे ज्यादा मजॉरिटी आज मेरे साथ है यह आप हटकंडा करे, मेरा पूरा का पूरा सौ फीसफ मजॉरिटी हो जाएगा से दिस हैमिली में और आज भी मैं एक और रियलिस्टिक एक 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 फैक्ट आपके सामने पेश करूँ यह जो लोग बड़ा असानी से कहते हैं न सिंध हकूमत सिंध हकूमत 18th Amendment की वजह से आज उनको एक, दो, चोदा MPAs नहीं तोड़वाना परेगा 50% plus 1 I have 100 MPAs in the Sindh Assembly Good luck breaking 51, 51 Pakistan People's Party MPAs and good luck winning 51 Sindh by elections against me हमने अभी घोटकी में दिखाया हमने अभी घोटकी में दिखाया के पूरा हकूमत और जो भी उनके दोस्त है वो मिल के मुकाबला करें इबरतनाक शिकस्त होगा माली आँख भी इस तरफ ना दिखाया आपका टाइम जाय हो रहा है जाइब जाइब करें जाइब करेंशक विल्टकूस्तार की इडोगी और जो में में दोगी ने हुए तो तब जो उपजिशन का consensus candidate बन सकता था वो सादिक सुज्रानी साभ था आज जो consensus candidate बन सकता था वो हासल बिजिंजो साभ है कल अगर opposition का make-up या majority का make-up तबदील हो जाता है Senate में तो फिर उनका consensus candidate भी तबदील हो जाएंगे लेकिन मैं बाकी सब party उसको बताना चाहूंगा कि मुझे पता है कि किस ने और कौन से जमातों ने और कांसे जमात से तालुक रखने वालों ने सादिक सजड़ानी साभ को पहली बार वोत दिया तो आप अब जमुरियत की इंटरिस्ट में मुझे अपजिशन का इंटरिस्ट में हम आपस में ना लरे उन लोगों ने जिन्हों ने इत्हान ली की उन हकोमती लोगों ने जिन्हों ने पे किया खर्च किया उन पे फोकस कर कारण जिन्हों ने जिन्हों ने के पता है यह वोगों कि अविशन के कि दुनी को आप क्यासीर नहीं है अचा तो देखो इस एक जहां तक आर्टिकल 6 की बात है Article 6 पर अक्लेर है किसी और को हमें ने सकाए कि Article 6 का क्या मतलब है Pakistan People's Party ने 1973 Constitution लिख के बना के पास किया और Pakistan People's Party ने अठारी तर्मीन को लिख के बना के पास किया हम जानते हैं कि Article 6 का क्या मतलब है Article 6 सिर्फ और सिर्फ उन लोगों पर इस्तमाल हो सकता है जो Constitution तोरते है जो क्या जा वो Constitution तोरे Force को धंकी दे के Constitution तोरने का धंकी दे और उनके खिलाफ पी इस्तमाल हो सकता है जो कलूड किंस्पायर करते हैं Constitution को तोरने के लिए और उनके खिलाफ पी इस्तमाल कर सकते हैं जो जुडिशल कवर देते हैं गेर जुमूरी अनकॉंस्टिटूशनल मैजर्स को वो है स्कोप आपका आपका आर्टिकल सिक्स का कुछी कोई बे बयान आर्टिकल सिक्स उस बयान पे उस पे नहीं लग सकता है जहां तक मौतबर जेनरल फैस साब है तमका इप्तियास है तमका इप्तियास है तमका इप्तियास मेरे पास इस स्पेसिफिक सेनिट एलेक्शन में उसका नाम से उसका जात का या उसका स्पेसिफिक मेरे पास कोई इन्फिमेशन नहीं है लेकिन गए जमूरी को तो इसमें इन्वाल्व्ट है मैंने कैम्पेइन को दरान भी पैसे का बात किया तो और मैं समझता हूँ कि माजी में जिस तरीके से ये इदारे चले जैनरल फैस हमीद साब पे बहुत बड़ा जिम्हदारी है कि माजी में तारीख में जिस तरीके से उसका इदारा सियासत में इस्तमाल हुआ धानली के लिए इस्तमाल हुआ असकर खान के इस पे बेनकाब हुआ आज वो जीज़ें नहीं होना चाहिए तो बड़े एक्सपेक्टेशन्स है जैनरल फैस हमीद साब को कि वो अपने एदारा को सियासत से अलग रखेगा वो अपना एदारा को मतनाजा नहीं बनने देगा और वो हकूमत को वो हकूमत को अपने एदारा को इस्तमाल नहीं करने देगा मैं अमीद करता हूँ कि जेनरल फैस साथ हमारा एक्स्पिक्टेशन के मताबग उतर जाएगा इस अपर्यम का आप में सवाल किया और दूसरा सवाल मारियम का सवाल किया टेप बना अच्छा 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 तदेख दिसेश विट सो इंपोर्ट के हमें पता है के दुबाओ हुआ हुआ हमें पता है के selection हुआ और ये tape की वज़ा से हमें भी अंदाजा है कि बत्तरीन कि उस सबकिछ की बावदूद पर एक और डाका डाला दिया लेकिन ये सब proof होने के बावजूद ये circumstantial evidence होने के बावजूद अफसोस की बात है कि हमें एक दूसरे को पर blame डाल रहे हैं हमें unite होके focus करना चाहिए है कि असल में क्या हुआ और ये ही वज़ा है कि Pakistan People's Party ने ना सिर्फ इस्तीफे लिए मगर हम अपना investigation भी fact finding committee कर रहा है जो इन सब चीज़ों को देखेंगे मैं मानता हूँ कि ये जो clip है ये जो video clip है जो social media पे चरह है बहुत मतनाजा है और इसमें ऐसे लग रहा है अवाज तो जो अगर मैं भी सुनता हूँ ऐसे लगता है कि जो count कर रहा है वो 54 का जिकर कर रहा है और जो announce हुआ वो 50 का था तो इस किसम का अगर discrepancy होगा तो obviously ये पूरा तरीके का जियादा मुतनाजा पनचाएगा मेरे senators को अप्रोच किया गिया है मेरा fact finding committee सारे senators से पूची की कौन कैसे ताके हमें अंदाजा हो obviously मेरा focus तो campaign पे था लेकिन जी मेरा senators अप्रोच किया एक senator ने मुझे अप्रोच किया एक senator ने किसी और को अप्रोच किया जिस senator ने मुझे अप्रोच किया उन्हों ने जांगीर तरीन सहब का नाम लिया कि उन्हों ने उनका एक mutual contact से बात की और जिस senator ने किसी और से बात किया उन्हों ने कहा कि गवनर पंजाब कोशिश कर रहा है हम से राप्ता करने के लिए लेकिन जब मेरा fact finding committee अब का काम मकामल हो जाएगा तो इन्शालाथ तब तब सब का हर senator का सब कराए जमा करके हमें कुछ बैठर पता चलेगा भी क्या खातून किसी का भी लिए प्रट सब किसी पुच्छे से आज की सिर्टी की बात हुए माजी में इमरान खान ने कहा है कि अगर extension मिले तो इदारी कम्स ओर होंगे I think कि extension पे हमें सियास्त नहीं कहलना चाहिए Pakistan People's Party के दोर में बड़े unique circumstances थे हम जंग के दोरान थे स्वाथ में पहली बार operation लर रहे थे और उस पुरा सूरत रहाल को देखे हमने फैसला लिया अब भी मैं समझता हूँ कि हकुमत सूरत रहाल को देखे फैसला लेंगे और अपना फैसला करेंगे कि अब एक प्रपागएंड़ को मैं कांटर करनू कि यह जो नून ली के दोर में बने नून ली के दोर में बनें investigation चल रहा था वो भी taxing और banking कौंट के लिहाज से interim government or selection के दुरान उपर selected हकूमत के दुरान अचानफ ISI और दूसरे डारे को उस investigation के उपर बिठा दिया गिया special treatment दिया गिया case खुद तब्दील होके सदर जर्दारी पर सदरी बन गिया सदर जर्दारी के पूरे खांदान भी बन गिया रावल पिंडी शिफ्ट हो गिया और criminal money laundering और पत्नी अजीब अजीब cases बने तो it's unfair to say के पहले cases बने और ऐसे जिस सुरतिहाल में ये पूरा process manipulate हो रहा है वो आपके सामने है और वो महदूद नहीं है सिर्फ हमारे लिए ये बहुत से सियासित्दानों के खिलाव critical voices के खिलाव इस state का apparatus accountability apparatus manipulate हो रहा है जहां तक NAP की बात है Pakistan People's Party का consistent stance रहा है बाकी पार्टियों का stance कल चेंज हुए फिर अच्छे positions पे आया है अमीद है ये अच्छे positions रहेंगे लेकिन Pakistan People's Party के stance जो है वो पहले दिन से यही रहा है के काला कानून है आमिर का बना हुआ कानून है हम नहीं मानते हमने कोशिश भी किया तबदीली लेकर आने के हमारे दोर में मिया साब के दोर में आज भी कोशिश कर रहे हैं हम समझते हैं कि हम चाते हैं कि एक असल accountability अदारा हो जो across the board accountability करे जो हर पाकिस्तानी के लिए एक ही कानून हो जो एक आमिराना देशित गर्दों के जो आपके कानून में है वो चीज़े नहीं हो सकते हैं white common crime के लिए जैसे नवे दिन के without option of bail जैसे कि आप guilty हो जब तक आप अपने आप को innocent not approve करे ये जमोरी कानून नहीं होता ये इनतकाम के लिए political engineering के लिए एक अदारा है और हम सब जमोरी कोटों पर ये responsibility है कि जहां भी काला कानून है जहां भी कोई कानून है जो घर कोई मुरी कुट तो abuse कर सकते हैं उनको हमें खत्म करना परेगा please please ma'am sorry I don't know your name ma'am sorry please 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 start again इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा देशित कर दी हो या इंतहा बसंदो और नॉन स्टेट आक्टिस की तरह से देशित करती हो उसको कुडेंब किया है और उसको भी फुल फॉर्स से कुडेंब करते हैं लेकिन हम समझते हैं कि हकुमत को इसको सेरिस्ली लेना चाहिए हैं माजी में भी पाकिस्तान ने एक अपिटूनिटी मिस किया मोदी सरकार को एक्सपोस करने के लिए उनका इंतहा बसंदी को एक्सपोस करने के लिए उनका देशित करदी को एक्सपोस करने के लिए और आज हम निगोशियेट करना चाहते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान का जो मौकिफ रहा है, वो यह है कि युनाइट नेशन्स एक वो प्लाटफॉर्म है, जहां इस डिस्प्यूट को रिजॉल्फ होना चाहिए, और अगर थर्ड पार्टी इंवल्फ भी होंगे, हमें बहुत कैफली इंवल्फ होना चाहिए, ऐसे ना हो कि जैसे फलिस्तीन में ट्रम्प दील कर रहा है, वैसे यहां दील ना है. एक तो हॉस्ट ट्रेडिंग बुरा है, अगर पीपल्स पार्टी करें यह कोई और करें लेकिन यह जो ऐलेक्शन का जिकर कर रहे हैं, उस ऐलेक्शन में पी टी आइए का हकूमत था, और पी टी आइए ने खुले आम खुले आम वोट्स का, उनके मेंबर्स से वोट्स इसका क्या हैसियत था, जब हकूमत इस किसम का हदकंदे इस्तमाल कर रहे हैं, हम बचारे आपोजिशन में हैं, हम आपोजिशन में पी टी आई के खिलाफ भी आपोजिशन में थे, आज भी हम आपोजिशन में हैं, आपोजिशन क्या धान ली कर सकता है, रियास्त ये काम कर सकते हैं और रियास्ती परकेदा नास कोसे सब्सक्राइब さारe Eần प्लीस मुथां कि सायदों ने ये पता है कि 25 मिस या फिस्जाथ की आप पे शाहितर साव इस वक्त तो सदर्ज थारी जेल में हैं सदर्ज थारी को में नैं ये गाम दिया गया था तो हमें इंतिजार करना परेगा कि दूआ करें सदर सुधारी को रहा हो ताकि ये वापस इस कहां पर लगे आप सब का बहुत शुख्याँ